नमस्कार टॉप 5 में स्वागत है आप सुमिका मैं हूँ आपके साथ श्रबन तम बोली तो शाम के पाँच भजने वाले हैं और अब तक की 25 बड़ी खबरे लेकर मेरे सहयोगे अखांग्शा और शाया हमाजिन है शुरू करते हैं आज के खबरों कर सिलसिला बड़ी खबर भोपाल से M.D.Factory के मालिक के घर I.B.C. 24 पहुचे M.D.Factory के मालिक अमित प्रकाश शतिरुवेदी के घर हमारी टीम पहुचे आरोपी अमित प्रकाश के घर ताले लगे हुए थे गुजरात ATS में नशे के सौधागरों के खिलाफ मदप्रदेश के राजानी भोपाल में बड़ी कारवाई की है दो आरोपियों गिरफतार किया है और एक बड़ी फैक्टरी का खुलासा किया है भोपाल के कटारा हिल्स में एक बड़ी फैक्टरी चल रही थी और जिस आरो आरोपी थे अमित प्रकाश और अमित प्रकाश के अलावा जो दूसरे आरोपी थे सान्याल बाने महराश्ट के हैं और अमित प्रकाश चतुर्यदी भोपाल के हैं और द्वारकापुरी के इसी मकान में रहते हैं ATS का दावा है कि जो प्रोड़क्ट इनके पास जितना MD ड्रग बरामद हुआ है उसकी बाजार की कीमत 1816 करोड रुपए है बहुत बड़ी रकाम है और मद्परदेश का पहला ऐसा मामला है मद्परदेश में पहला ऐसा MD ड्रग का केस बस्ट किया है गुजरात की ATS ने और प्रगाश चत्रुएदी को और अमित प्रगाश को गिरफतार करने के बाद ATS अपने साथ गुजरात लेकर गई है पूछताच हो रही है और पूछताच के बाद इदावा की जारा कि कई और लोग भी इस पूरे मामले में गिरफतार होंगे कैमरामन वीनीत के साथ नवीन स प्रगाश चत्रुएद बाद विनीत इस प्रगाश इंदू महासभान गातार विरूथ कि ती अपील की थी है हारा कि इस अपील का कुछ खास असर नजर नहीं आया बादर पूरी तरह से खुला नजर आया एक तरफ हिंदुवादी संगेटना भी विरोध कर रहे हैं मैच को लेकरके लगबग मैच जो ग्राउंड है उससे एक डिल किलो मीटर पहले ही हम बानों को रोख रहे हैं और तिकेट को चेक किया जा रहा है मैच में तिरी लियर सेक्वर्टी को हमने इंप्लिमेंट किया या तीनों इस तरह दारियों को ही पिरवेश दिया जा रहा है बानों की पार्किंगी विवस्ता हमने जो मिडल कार्टन है और आउटर कार्टन उसके बीच में प्रॉपर पार्किंग करके विवस्ता की गई है अ अन्य बाजार गॉालियर में सामाने ता साड़े बारा और एक बजे तक ही कुलते हैं मुझे कोई ऐसा बंद का असर भी देखने को नहीं मिला है फिर भी पुलिस का सुतना तंत पूरी तरह से मजबूत है किसी भी तरह कि ब्रोद या किसी भी तरह की ऐसी चीजों पर पुलिस पूरी तरह से मुस्तैद और उन्होंने साथ कहें दिया है कि मैश रांथी पूर तरीके से होगा और उसको लेकर उन्हें सारे इंत्रवात हैं वो पूरे के हुए और मैश की सुरक्षा की बात करें तो तीन हजा से जाज़ ज़वाने उनको तैनात किया गया है कि कोई भी व आश्टी संयोचक अर्विन केज्रिवान ने जनता की आदालत को संबोदित किया और कहा कि अब डबल इंजन फेल हो गया एक इंजन जून में ही खराब हो गया था जबकि इनकी 240 सीट आए थी अब दूसरा इंजन एक-एक करके जा रहा है अभी हर्याना से जा रही है फिर चमु काश्मीर चारखंड और महराश्ट से जाएकि लोगों को समझ आ गया कि डबल इंजन मतलब महंगाई बिरोजगारी और भ्रष्ट चार इसने पूरी देश से इनकी सरकारे जा रही है दिल्य के चित्रसाल स्टेडियन में जुनता की आदालत को मुखे मंत्री आतिशी ने संबोधत किया उन्होंने कहा कि 2015 हमें अर्विंद केजरिवाल की सरकार बनने से पहले आठ आठ गंटे के पावर कट दिल्ली में लगा करते थे मेंगे विचली के बिला आते थे कच्ची कॉलोनियों में महिलां को गंटों तक पानी के टैंकर्स का इंतजार करना पड़ता था सरकारे स्कूल जहां आम परिवार या गरीब परिवार के बच्चे जाते थे अर्विंद केजरिवाल वो व्यक्ति थे जिन्होंने एक एक करके दिल्ली बासियों की समस्याओं का समधान किया दिल्ली में कल लकसर प्रभावित राजियों के मुख्यमंत्रियों की बैठक होगी के इंद्ग्रे मंत्रिय आमित शा बैठक लेंगे और बैठक में आंद्रप्रदेश पिहार चतीस कर की सीम शामिल होंगे उनके साथ मंद्रप्रदेश शारखन तेलंगाना की सीम भी मीटिंग में शामिल होंगे नौ नकसलियों के शिनाक्त की कोशिस जारी है पलिस ने पहचान किये गए नकसलियों के तस्विरों के साथ एक सूची जारी कर दी बता दी कि नरायनपूर सीमा पर 31 नकसली मारे गए थे इधर नारायनपुर में मारे गए नकसलियों की तस्विरे सामनी आ गई है ग्राउंड जीरो से मारे गए नकसलियों की तस्विरे सामनी आई है तस्विरों में वर्दी में नकसली दिखे हैं दंतिवाडा और नारायनपुर सीमा पर के मुट भेड़ वे थी जवानों ने कब तिस नकसलियों को मार गिराया था मालदीव के राशपती अपने देश से भारत के लिए रवाना हो चुके हैं मालदीव के राशपती कारियारे ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर इस बात की जानकारी दी और बताया कि राशपती मुहमद मुईजू और मालदीव की प्रतम महिला साज़िदा मुहमद भारत की राज़किये यात्रा पर रवाना हो गए हैं बतातें कि भारत और मालदीव के बीच संबन्द इस वक्त वेहत्त नाफपून दौर में हैं मालदीव की चीन परस्त राश्पती मुहमद मुईजू ने भारत दौरे से दोनों देशों की रिष्टे बहतर होने के उम्मीद जताई है वे यहाँ 10 अक्टूबर की दौरे पर आ रहे हैं और इस दौरान मुईजू और पीएम नरेंडर मुदी की बीच दिपक्षी वारता भी होगी इसके बाद उनकी राश्पती दौरपदी मुर्मू से भी अपचारिक भेंट होगी दिरगाज़ा पठी की एक मस्जित और स्कूल पर इस्राइली हवाई हमले में रविवार तड़के कम से कम 24 लोगों की मौत हो गई और 93 लोग खायल हो गए हैं पिलिस्तीने अधिकारियों ने ये जानकारी दी है इस्राइल ने इदान समर्थेत आतंगवादी समोहों के खिलाब युद का दायर बढ़ाते वे उत्तरी गाजा और दक्षडी बेरूत में बंबारी तेस करती है इस्राइल 7 ओक्टूवर को हमास के हमले के करीब एक साल ब पकड़ा इसमें 16 पिस्टल और हत्यार बनाने का राव मटेरियल शामिल है हत्यारों के साथ दिल्ले पलस ने दो लोगों को हिरादसत में लिया है ये दिल्ली में हत्यारों के सप्लाई मेरट से करते थे और ये बताया जारा है कि ये सभी हत्यार मेरट की एक फैक्ट्री से पकड़े गए यहां भारी मात्रा में अव्यद हत्यार बनाये जा रहे थे पश्रिम बंगाल के दक्षिड 24 परगना में 10 साल की एक बच्ची की बलातकार के बाद हत्या की गटना सामने आई बारदात के बाद गुसाईल लोगों ने पुलिस चौकी में आग लगा दी बीड ने पुलिस कर्मियों पर कारवाई पे देरी का आरोप लगा कर पत्राओ भी किया पुलिस सुट्रों के मताविक आरोपी शक्स ने अपना गुना कबूल कर लिया है पूच ताच में आरोप दिली के विश्वकर्मा नगर में चल रही रामलीला के दौरान अभिने करते हुए कलाकार की मौत हो गई हार अटैक से मौत होने के आश्रंग का अमरत के पहचान सुशील कौशिक के रूप में हुई है वो रामलीला के मंच पर अभिने के दौरान अचानक बेहोश हो कर गए इसके बाद आनंद विहार के कैलाश दीपक अस्पतार में उन्हें भर्ती कराया गया जहां डौक्टरस उन्हें मौत हो गया घटना में एक ही परिवार के साथ लोगों की मौत हो गए मौत को में दो मासूम बच्चे बेशामिल हैं मौके पर पहुंची फायर बिगट की गाड़ियों नियांग पर काबू पाया इस्थाने लोगों ने बताया कि किसी को कुछ समझने का मौका ही नहीं मिला स्लम एरिया होने के कारण एक्जिट का कोई रास्ता नहीं था और परिवार उपर ही फसा रहा राजिस्तान के दोस्ता में बेलागाम डंपर ने दस लोगों को रौन दिया हादसे में चार लोगों की मौके पर मौत हो गई च्छे लोग गंबीर उप से खायल हुए वही घटना के बाद बेर ने डंपर ड्राइवर के साथ मार पीट की पल्स ने ड्राइवर को हरासमें ले लिया है स्थरक हादसे के खबर है सीधी में कूले के पास ट्रकों बाइक Katar मार दी हादिसे में बाइक सबार तीन लोगों की मौत हो गई बाइक सबार बहरी बाजार से गजरी जा रहे थे उतरप्रदीश के बहराइच में महिला समित दस मासूमों को निवारा बनाने वाले भीडिये को ग्रामीडों ने पीट पीट कर मार डाला बहराइच के महसी तहसील के तमाजपुर गाओं में ये भीडिया बकरी का दरसल शिकार करने पहुँचा था जहां ग्रामीडों ने भीडियो को पकड़ लिया और उसे मार डाला ये भीडिया लगभग तीन महिने से आतंग का पर्याय बना हुआ था इसके 6 सदस्य की जुन ने पूरे लाके में आतंग परा रखा था पांच भीडियो को पहले ही वन विभाग पकड़ चुका है और अब चटे भीडिये को ग्रामीडों ने पीट पीट कर मौत के खाट उ गई अधर टीकमगड में एक युवा के साथ बेरामी से मार पीट की गई पड़ित ने वेतन मांगने पर शराप कंपनी के ठेकेदार पर मार पीट का आरोप लगाया और देहाद थाने में फायार दर्श कराए घटना का वीडियो अब वाइरल हो रहा राजधानी राइपूर के डीडी नगर इलाके में एक युवक की चाको मार कर हद्या कर दी गई है आरोपी के बाइक से गिनने पर युवक ने टिपड़ की थे टिपड़ करने पर आरोपियों ने युवक को चाको मार दिया इलाज के दौरान अस्पताल में युवक के मौ पहे पुलस ने एक नाबालिक समेत चार आरोपियों को गिरफतार कर लिया है। आरोपियों ने जुमाल जटकी भी की है और इस तौरान आपकारी वभाग ने दो पेटियों से 37 से जादा लिटर शुराब जब्त की है। जुज़ा पोड़ी में दो दिन पहले मिले युवक्य शौव का खुलासा हो गया है। मौत भी हो गई है। तो पूरा देश नवरातरी के रंग में रंगा हुआ है। हर भक्त अपनी शुधा के नरूप आधि माश्रक्ती को अपनी भक्ती समर्पित कर रहा है। इसी बीच भक्ती के एक अनोखी कहानी बालो उद जरे से सामने आई। यहाँ एक पिता नी अपनी बेटी की समाधी स्थली में ही माद दुरगा के मंदर का निर्मार करा दिया। तो मैं दर्शनार्थियों के लिए खुश खबरी है। भाउक होते में रिया ने कहा कि दादी की कहानी को जीने का सपना पूरा हुआ। तीन अक्टूबर से बारा अक्टूबर तक चलने वाले आयुद्धा की राम लिला में कई फिल्में कलाकार भाग ले रहे हैं। रिया सिंगा मिस उनिवर्स इंडिया दोजार चोबीस के ग्रैंड फिनाले की विजेता हैं। और दोजार चोबीस में मैक्सिको में होने वाले मिस उनिवर्स दोजार चोबीस में भारत का प्रतिन दित्व करेंगे। अब आपको इंदोर के सिंडल जिल की एक तस्वीर दिखाते हैं इंदोर के सिंडल जिल में कैदी गर्बा कर माद दुरुगा की अराधना कर रही है नौ दिनों तक अलग अलग तरह के कारकरम आयोचित किया जा रहे हैं जिल अदिक्षक का अलका सुरुकर के मताबिक 200 कैदियों की चार टीम बनाए गई है गर्बा करने के साथ ही वंदन पूजन और भजन के कारकरम भी किये जा रहे हैं इस आयोचित से बंदी कैदियों में काफे उत्सा देखने को मिल रहा है किंद्री जेल इन दौर में पिछले वर्ष की तरह इस वर्ष भी हम लोगों के नहीं ने महिला और पूरुश बंदियों के द्वारा जो माता जी की स्थापना मारा समस स्टाफ ने की है तो माता जी की अरादना का जो सबसे पवित्र माध्या माना जाता वो गर्वे ही है तीन टीम पूरुश बंदियों की है और दो टीम महिला बंदियों की है जिनके द्वारा यहाँ पे गर्वों का प्रदर्शन किया जा रहा है इदर बिलासपुर के रेलवे ट्राक पर दो ट्राक मशीन टकरा गई बिलासपुर रेलवे जोन के नाकपुर डिवीजन में यह हाथसा हुआ नाकपुर डिवीजन में ट्राक पर दरसल यह दो ट्राक मशीन टकरा गई पाँच घायर हुए है जनमेसी तीन के हालत कंभी रहे गोंदिया स्टेशन के पास यह हाथसा हुआ तो इसके साथ फिलाल इस भुल्चन में इतना ही लगातार ख़बरों का अफडेट के लिए आप बने रहिए और देखते रहिए आई बीसी 24 हमें देजिए जाज़त नमस्तार